Hello friends, binary tube Prayagraj में आप सभी का स्वागत है। मैं अनुपमा चौहान आज आप लोग को एक्सेल में नए फीचर्स, नए ऑप्शंस बताने जा रही हूँ। सो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। अभी तक हम लोगों ने क्या कहते हैं, home menu, insert menu, page layout तक हम लोग पहुंच गए। पेज लेआउट में भी हमें हमारे कुछ ऑप्शंस बचे, उसका भी हमें यूज करना है और साथ साथ हम लोग फॉर्मूलाज और व्यू मेन्यू का भी हम लोग थोड़ा थोड़ा यूज कर रहे हैं। सो फ्रेंड्स I hope कि आप लोग को भी इसी तरह से जो है एक्सेल अच्छे से समझ में आ रहा है, स्टेप बाय स्टेप एक एक पॉइंट से आप लोग अवेयर हो रहे हो। अगर कुछ भी आप लोग को डाउट होता है, कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो प्लीज उसे कमेंट्स के साथ शेयर करिए, जिससे कि मुझे समझ में आए कि कहाँ पे मुझे आप लोग के डाउट्स को क्लियर कर। और बहुत ही केयरफुली जो है एक एक चीज को, एक एक स्टेप को ध्यान से देखिए, ताकि आप लोग को समझ में आए कि हम लोग कैसे कहां पर क्या काम कर रहे हैं। सो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे एक्सेल मैंने आपके सामने ओपन कर रखा है। चलिए तो ध्यान से स्क्रीन की तरफ देखिए और सबसे पहले हम लोग चलते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं हम लोग होम मेन्यू में हम लोग पहुंच चुके हैं, होम इंसर्ट कर चुके हैं। एक बार पेज लेआउट के बाकी ऑप्शंस देख लेते हैं, उसी के बेसिस से हम लोग कुछ डेटा तैयार करेंगे। ये देख सकते हैं पेज लेआउट में फ्रेंड्स हमने मार्जिन, ओरिएंटेशन, साइज, इस प्रिंट एरिया पे हम लोग बात कर रहे थे, बैकग्राउंड हम लोग को सेट करना था, टाइल्स, इस पे हमें वर्क करना था। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आप लोग को स्क्रीन पे सबसे पहले बैकग्राउंड इंसर्ट कर के दिखाती हूँ। फ्रेंड्स एक बात और ध्यान दीजिएगा, आप लोग जब एक्सेल पे आप लोग वर्क करते हो तो उसके सारे मेन्यू एक बार आप लोग चाहे तो खुद से भी चेक कर सकते हैं। किसी भी मेन्यू में आप लोग को एक ऑप्शन है जो आ, नहीं मिलेगा, जो आप लोग जो है क्या कहते हैं हमारे एम एस वर्ड में किए थे, जिसका नाम है वाटरमार्क। जैसे फ्रेंड्स आप इसमें कुछ भी काम कर रहे हो, उसमें आप कोई वाटर वाटरमार्क लगाना चाहते हो तो वो फैसिलिटी आप लोग को नहीं मिलेगी। हाँ, उसके लिए आप कुछ दूसरी तरकीब भले निकाल सकते हो कि आपने इमेज चूज किया, इमेज को लगाया, इमेज को क्या किया आपने सेंड टू बैक कर दिया और टेक्स्ट को आगे कर दिया, तो वहां पे भले कुछ इंपैक्ट पड़ सकते हो, तो उसको भी हम ट्राई करेंगे। चलिए सबसे पहले हम बैकग्राउंड को सेट करके देखते हैं। देख सकते हैं पेज लेआउट यहाँ पे हमारा ओपन है। पेज लेआउट मेन्यू में हम लोग बैकग्राउंड को चूज करेंगे और यहाँ से हम लोग किसी भी अच्छे से हम लोग पिक्चर को ओपन कर लेंगे। डेस्कटॉप से हम यहाँ से कुछ पिक्चर्स ओपन कर लेते हैं। यहाँ ज्यादा कुछ हमें पिक्चर दिख नहीं रहा है, एक बार हम फिर से सर्च कर लेते हैं, मिल जाता अच्छा है, नहीं तो फिर हम कुछ ना कुछ हम ले आते हैं, ठीक है, और वहां से हम इसे अप्लाई करेंगे।
सपोज that हमने ये इमेज ले लिया, इंसर्ट किया और ये देखिए, ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा बैकग्राउंड यहाँ पे सेट हो चुका है। बैकग्राउंड थोड़ा डार्क है, इसलिए फ्रेंड्स अब हमको जो भी इसमें कंटेंट हमको लिखना है तो वो कंटेंट हमारा कैसा होना चाहिए, वाइट वाइट होना चाहिए। तो यहाँ पे होम मेन्यू पे जाएंगे और यहाँ से जो टेक्स्ट का कलर है, टेक्स्ट का कलर हम लोग वाइट कर देंगे ताकि हम लोग इसमें कुछ भी हम लोग करें तो हमको दिखाई दे, ठीक है। और साइज थोड़ा सा हम लोग इसमें इलेवन कर से ट्वेल्व कर देते हैं और अब हम इसमें टाइप करते हैं। सो फ्रेंड्स सपोज that मान लीजिए अगर हमें इसमें कुछ डिफरेंट करना, आज हम लोग डेटा बनाएंगे फ्रेंड्स फीस स्ट्रक्चर के बेसिस पे। सपोज that ध्यान से देखिए, यहाँ पे हम देते हैं नेम, कंट्रोल जेड अंडू, ठीक है, ये हो गया। फिर से देखते हैं फ्रेंड्स इसमें हमको टेक्स्ट दिखता है या नहीं दिखता है। यहाँ से हमने टाइप किया कैप्स लॉक ऑन करके नेम, और ये देखिए नेम हमने जो लिखा है ये हमारा ब्लैक कलर में आ रहा है। तो हम इसको जो है कलर एक बार क्या करते हैं, इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। ये आया, कर्सर को हम इधर ले लिए, पूरा हमने सिलेक्ट किया और यहाँ से हमने इसको वाइट कर दिया। ये देखिए अब हमारे यहाँ पे दिखने लगा है, ठीक है। इसे हम थोड़ा सा बोल्ड भी कर देते हैं, बोल्ड, ये देखिए बोल्ड हो गया। अब यहाँ पे हम कुछ नेम डाल देते हैं। सपोज that name के लिए फ्रेंड्स हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर अपने इस सेल में कुछ भी नेम टाइप कर सकते हैं। हम संडे मंडे टाइप कर देते हैं क्योंकि फ्रेंड्स हमें झटपट काम करना है, ठीक है। ये हमने यहाँ पर टाइप किया। अगेन फ्रेंड हमें इसे सिलेक्ट करके और हमें इसे यहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा। एक चीज और आप लोग कर सकते हो अगर आप करना चाहें तो, ये ठीक है। जैसे मान लीजिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे बैकग्राउंड तो इनेबल करा लिया, अब बैकग्राउंड के साथ साथ फ्रेंड्स हम चाहते हैं कि हमारा कंटेंट, हमारा जो डेटा है वो क्या हो, हमारा जो है आ, हमें यहाँ पे साफ साफ पता चले, हमको अलग से टेबल ना बनाना पड़े। तो हम लोग एक चीज और कर सकते हैं। सपोज that हमारा कर्सर मान लीजिए यहाँ पर है और यहीं से हम लोग डायरेक्टली क्या करते हैं फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं टेबल, टेबल हम यहाँ से इंसर्ट करा लेते हैं। यहाँ पे हमसे पूछ रहा है कि हमको कितने रो कॉलम चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से आप सिलेक्ट भी कर सकते हैं जितनी आपको रिक्वायरमेंट है। देख सकते हैं, ध्यान से कर्सर देखिएगा, ये रहा हमारा कर्सर। एक बार हम मैग्नीफायर ऑन कर देते हैं और ये मान लीजिए हमको चाहिए यहाँ से, हमें इसमें चाहिए, मान लीजिए हम फीस स्ट्रक्चर के ऊपर हम बना रहे हैं तो दो हमारा सेल चाहिए ऐसा, ठीक है। ये हमारा मान लीजिए स्टूडेंट के लिए हो गया, ठीक है, नेम हो गया, यहाँ पे आपका जो है बैलेंस अमाउंट हो गया, यहाँ पे ड्यू, यहाँ पे डिस्काउंट, ठीक है, और यहाँ पे पेड जितना भी आपका बनता है ये हमने सेलेक्ट किया। और उसके बाद हम टेबल पे जाएंगे और इसको my table has header कर देंगे, ओके कर देंगे। ये देखिए हमारा टेबल वाला यहाँ पे हिस्सा इंसर्ट हो चुका है, स्क्रीन पे देख सकते हैं। अब ये जहाँ पे कॉलम है, इस कॉलम पे आप लोग क्या करेंगे ध्यान से देखिएगा। इसके लिए हम लोग ये फॉर्मूला बार है, यहाँ पे जाएंगे, इरेज करेंगे इसको, बैक स्पेस करके दे देंगे नेम नेम। नेक्स्ट कॉलम में हम लोग यहाँ पे चले आएंगे, यहाँ पे फीस। नेक्स्ट कॉलम में यहाँ पे दे देंगे हम लोग ड्यू बैलेंस, इसमें हम लोग दे देंगे डिस्काउंट और इसमें हम लोग दे देंगे बैलेंस, ठीक, ये हो गया। अब उसके बाद हम यहाँ पे एंटर कर देंगे, आ जाते हैं वापस से। ये देखिए अब यहाँ से हम लोग नेम ले लेते हैं, यहाँ पे हम दे देते हैं संडे। फ्रेंड्स आप लोग सोच रहे हैं मैं संडे, क्योंकि फ्रेंड्स अब मान लीजिए यहाँ तो मैं आप लोग को ऑनलाइन पढ़ा रही हूँ, ऑनलाइन मुझे ज़्यादा किसी स्टूडेंट का नाम नहीं पता है, वैसे तो मैं रैंडम स्टूडेंट का नेम भी टाइप कर, बट क्योंकि फ्रेंड्स मुझे आप लोग को और भी फास्ट थोड़ा सा पढ़ाना है, इस वजह से मैं आप लोग को जो है ये ऑप्शन के साथ मैं वर्क कर रही हूँ। ये देखिए अब यहाँ पे फ्रेंड्स हमने टेबल इंसर्ट कर, हमको हमने लास्ट में ड्रैग किया तो हमारे एक और सेल इसमें हमारे एक और लास्ट में हमको जरूरत पड़ी थी तो वो हमने यहाँ पे ऐड करा लिया, ठीक है, ये हो गया। अब फीस स्ट्रक्चर, फीस स्ट्रक्चर के लिए फ्रेंड्स हमारा वही रैंडम रैंड बिटवीन का फॉर्मूला लगा लेते हैं, R A N D B ये, और इस पर हम लोग डबल क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोग टॉप दे देते हैं हम लोग वन थाउजेंड कॉमा, आप लोग चाहें तो सबका फीस सेम टू सेम भी रख सकते हैं, ठीक है। इसलिए यहाँ पे हम रैंड बिटवीन ना करके ये करते हैं फ्रेंड्स कि हम सबका फीस जो है सेम रख देते हैं। जैसे मान लीजिए पर मंथ यहाँ पे अगर ten thousand five thousand fees है तो वन टू थ्री एंटर। और अब हम इसे क्या करेंगे ध्यान से देखिएगा स्क्रीन पर, ये है, देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन पर ध्यान से देखिएगा, ड्रैग यहाँ से हम लोग इसको चूज करते हैं और ये इसको हम लोग ड्रैग कर देंगे यहाँ तक ये, ठीक है। सबकी फीस फाइव थाउजेंड हो गई। ड्यू अमाउंट यहाँ पे कितना आपका जो है ड्यू आपका जो है कितना है आपने दिया है, मान लीजिए यहाँ पे हम कर देते हैं थ्री थाउजेंड, ये डिस्काउंट पे आ जाते हैं। अब डिस्काउंट निकालने से पहले फ्रेंड्स हम यहाँ पे जो है क्या करेंगे, बैलेंस हम लोग बना देंगे। बैलेंस बैलेंस यहाँ पे हम लोग दे देते हैं। एक काम करते हैं फ्रेंड्स, पहले यहाँ पे हम लोग जो है डिस्काउंट निकाल लेते हैं। डिस्काउंट निकालने का तरीका क्या है, यहाँ से फाइव थाउजेंड को चूज करिए, डिवाइडेड बाई थ्री थाउजेंड को चूज करिए और ये एंटर कर दीजिए। ये आया, ये हमारा डिस्काउंट जो हमारा कुछ ज्यादा ही आ रहा है, तो हम इस पे क्या करेंगे, यहाँ से हम लोग होम मेन्यू पे जाएंगे और ये कंट्रोल जेड, यहाँ पे हमारा ये डिस्काउंट का हमारा कुछ ज्यादा ही है, तो हम इसको एक काम करते हैं डिलीट कर देते हैं, फिर से लगा लेते हैं इक्वल्स टू, और यहाँ से हम दे देते हैं फाइव थाउजेंड। सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया है, हम इसे नहीं चूज करेंगे, हम चूज करेंगे इसे divided by five thousand into hundred, enter, ये आया। ठीक है, देख सकते हैं सबका यहाँ पे जो है सिक्सटी हो गया है। तो सिक्सटी को अगर आप लोग चाहें, अगर ये डिस्काउंट आप लोग नहीं रखना चाहते हैं तो कोई इशू नहीं है फ्रेंड्स, अगर यही रखना चाहते हैं तो ओके है। ठीक है, सिक्सटी परसेंट डिस्काउंट हमारा कुछ ज्यादा ही होगा, तो हम चाहें तो यहाँ पे डिस्काउंट हम कर सकते हैं। सपोज that friend हम क्या करेंगे, हम टेन परसेंट हम डिस्काउंट दे देते हैं, टेन टू फिफ्टीन परसेंट यहाँ पे हटा दीजिए। और एक काम करते हैं, हम लोग यहाँ से डायरेक्ट लाते हैं, यहाँ पे हमने टेन किया ये, और इसको हमने सेलेक्ट किया और यहाँ से हमने ट्रैक कर दिया। ठीक, ये हो गया।
ओके, अब आते हैं बैलेंस पे। बैलेंस हमारा कितना बचा, ठीक है, यहाँ पे हमने टू थाउजेंड हम मेंशन कर देते हैं ये। अब इसे का भी तरीका क्या है, या तो आप लोगों को अगर डायरेक्टली इजी है तो कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे कर सकते हैं आप लोग, five thousand minus three thousand, ये ठीक है। आगे हमारा यहाँ से हम ये अपना मैग्नीफायर हम बंद कर देते हैं। हाँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे आप लोग ध्यान से, ये आपका बन गया। और ये जो हमने बना के रखा था इसे हम क्या करते हैं, यहाँ से सेलेक्ट करते हैं, ऐसे हम डिलीट कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि हमें उसकी जरूरत नहीं, हमारे ये डेटा सफिशियंट है, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे फीस थी फाइव थाउजेंड, ड्यू अमाउंट था थ्री थाउजेंड, डिस्काउंट में मिला टेन परसेंट का, बैलेंस पड़ा हमारा टू थाउजेंड। अब हमको फ्रेंड्स अगर डिस्काउंट निकालना है फाइव थाउजेंड के ऊपर तो हम यहाँ से क्या करेंगे, एक कॉलम इसी तरह से यहाँ से जाएंगे, सेलेक्ट करेंगे और इसको ड्रैग करके इस तरह से, ये देखिए ड्रैग किया और यहाँ पे एक्चुअल बैलेंस हम लोग लिख देंगे, पेड अमाउंट, ठीक है, पेड अमाउंट हमने यहाँ से इस तरह से कर दिया। और इसकी जो साइज है हम लोग इसे यहाँ से थोड़ा सा हम लोग बढ़ा लेंगे इस तरह से ये। और यहाँ जो अमाउंट है हम लोग इसे कैलकुलेट करेंगे। कैलकुलेट करने का तरीका क्या है, ये इसको हमने चूज किया, डिवाइडेड बाय टेन, ये निकला फाइव हंड्रेड। अब यहाँ से ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पे अभी ये ध्यान से आप लोग देखिए, हमको ये डिस्काउंट निकालना है, यानी कि फाइव हंड्रेड रुपीज बता फाइव हंड्रेड रुपीज हमको करना क्या है, इसमें से माइनस करना है। तो आप इसी को चाहें तो कहीं और भी कैलकुलेशन कर सकते हैं। हम जैसे यहाँ बाहर इस कॉलम पे हम जाएंगे और यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा कैलकुलेशन करेंगे। कैसे, फाइव थाउजेंड, इसको हम लोग ये काम करेंगे, सिलेक्ट कर लेंगे इस तरह से, सिलेक्ट किया, यहाँ पे हम आए equals to select divided by ये डिस्काउंट वाला अमाउंट हमने इसको ले लिया और ये एंटर कर दिया, आया। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, ये हमारा जो है, ठीक है, अब यहाँ पे फाइव हंड्रेड हमारा आ चुका है। अब हमें करना क्या है, हम अपने इस पेड वाले अमाउंट पे जाएंगे, जो हमको पेड करना है वहां पे क्या करेंगे, इक्वल्स टू लगाएंगे और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इसे चूज करेंगे, माइनस का साइन लगाएंगे और उसके बाद हम लोग इस अमाउंट को हमने चूज किया और एंटर कर दिया, ये देखिए, ठीक है। अब वापस इस पे आते हैं और इसको लेकर हम लोग जो है सबको इस तरह से ड्रैग कर देंगे, ये देखिए, इस अमाउंट को डिलीट कर दिया, बार बार हमारा ये रिपीट हो रहा है, सही नहीं है। यहाँ पे थोड़ा सा सिस्टम प्रॉब्लम हो रहा है, ये लीजिए और इसको यहाँ से ड्रैग कर दीजिए इस तरह से, ये आ गया। फिर वही आ रहा है, तो एक काम करिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सभी को कैलकुलेट करिए, ये है। अब यहाँ से हमने ये किया, हमने इसे चूज किया माइनस, और हम इसे इस तरह से एप्लीकेबल कर लेंगे और एंटर कर देंगे। ये देखिए आ गया। इसके साथ भी यही कर लेते हैं फ्रेंड्स। अगर एक बार देखिए यहाँ थोड़ा सा मेरे सिस्टम के साथ प्रॉब्लम हो रही है, मेरे सिस्टम क्योंकि सिस्टम क्योंकि फ्रेंड्स हैंग कर रही है, मेरा जो लैपटॉप थोड़ा सा हैंग कर रहा है, जिसकी वजह से क्या है कि यहाँ पे थोड़ा सा हमारा डेटा एक्यूरेट नहीं आ रहा है। सो कोई इशू नहीं है फ्रेंड्स, आप लोग करेंगे तो ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पे अगेन इक्वल्स टू का साइन, यहाँ पे हमने सेल को सिलेक्ट किया, ठीक है। सेल को सिलेक्ट करने के बाद अगेन माइनस और ये, ठीक है, एंटर। सेम प्रोसेस दोहरा लीजिए इस तरह से तब तक जब तक आपका आ ना जाए। ये माइनस का साइन और यहाँ से एंटर, ये बन गया। सेम प्रोसेस, सेलेक्ट किया, माइनस दिया और हमने इसको भी सेलेक्ट कर लिया और ये एंटर कर दिया, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे हमारा आप लोग ध्यान से अगर देखें तो यहाँ पे हमारे सिस्टम पे एक और प्रॉब्लम भी आ रही है। यहाँ पे जो हमारा डेटा है ये क्या हो रहा है, बार बार चेंज हो रहा है। एक्चुअली आप लोग के साथ ऐसा हो, होगा नहीं, लेकिन इनकेस अगर ऐसा हो तो फ्रेंड्स इसको क्या करिएगा, आप लोग फिक्स कर लीजिएगा। अंडू, ये हमारा दो सेल इक्वल रह रहा है, उसके बाद हमारा चेंज हो जा रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्या करिए, सिंपली इसे जस्ट सेलेक्ट कर लीजिए इस तरह से, सेलेक्ट करके कॉपी कर लीजिए, कॉपी, और ये हमारे जो पेस्ट देख रहे हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे पेस्ट वैल्यू कर दीजिए, पेस्ट हो गया। अब आते हैं इस पे इक्वल्स टू का साइन लगाते हैं। अब देखते हैं चेंज तो नहीं होता है हमारे यहाँ पे। और यहाँ से हमने सेलेक्ट किया, माइनस का साइन लगाया, यहाँ से हमने इस अमाउंट को सिलेक्ट किया, एंटर कर दिया, ठीक है। अगेन इक्वल्स टू का साइन लगाया, हमने यहाँ से इसे सेलेक्ट किया, माइनस का साइन लगाया और यहाँ से एंटर कर दिया।
ठीक है, ये हो गया। फिर इसे भी हम लोग ये सेम प्रोसेस दोहराएंगे। यहाँ से ये हुआ माइनस का साइन और यहाँ से हमारे ये हो गया। ठीक है, अगेन यहाँ पे इक्वल्स टू का साइन और इसको हमने सेलेक्ट किया, यहाँ पे माइनस का साइन लगाया, इसे हमने सेलेक्ट किया और इसको हमने एंटर कर दिया। ठीक है फ्रेंड्स, सेम इसके साथ भी यही करेंगे। ये हुआ, इसको भी हमने सेलेक्ट किया इस तरह से, माइनस का साइन और यहाँ से हमने ये किया, एंटर कर दिया। ये देखिए तैयार हो गया। सो फ्रेंड्स, अगर देखा जाए तो आपका जो अमाउंट आता है डिस्काउंट पड़ने के बाद, यानी कि टेन परसेंट के हिसाब से आपका जो फाइव हंड्रेड ये अमाउंट डिस्काउंट होता है। ठीक है, अब इसे आपने क्या किया, आपका बैलेंस आपका जो है कितना बचता था यहाँ पर, तो आपका जो अमाउंट हुआ फीस स्ट्रक्चर पे टेन परसेंट डिस्काउंट के बाद जो है हो गया आपका फोर्टी फाइव थाउजेंड। ठीक है, sorry forty five hundred rupees, यानी कि ये अमाउंट हो गया। और इस अमाउंट को में से आपको जो है इतना पे कर चुके, इतना आपको इतना आपने पे किया और पे करना है और इतना आपका उसके बाद बचेगा। ठीक है, तो हमको जो है इस अमाउंट को अब इसमें से माइनस करना है, यानी कि इस वाले माइनस को हमको, इस वाले बैलेंस को हमको चेंज कर सिलेक्ट कर लेंगे इस तरह से और इसको हम डिलीट कर देंगे। ठीक है, डिलीट करेंगे और इसको हम कैसे लिखेंगे, यहाँ पे जाएंगे इक्वल्स टू, हम इसे सिलेक्ट करेंगे इस तरह से और इसमें हम माइनस का साइन लगाएंगे और इस ड्यू वाले अमाउंट को हम चूज करेंगे और एंटर कर देंगे। ये देखिए आ गया। It means friends कि अब जो आपका बैलेंस बचता है वो है पूरे डेढ़ हजार। सो डेढ़ हजार रुपये आप लोग को जो है पे करने हैं। ठीक है, हाँ आप चाहें तो इस वाले कॉलम को आप लोग इधर जो है चेंज कर लीजिएगा, इसको कॉपी पेस्ट कर लीजिएगा और इस, इस ड्यू वाले अमाउंट को डिस्काउंट से पहले, और इस तरह से आप लोग का ये बैलेंस आ जाएगा। ठीक है, सो फ्रेंड्स आगे आप लोग को डेटा टेबल बना, अब उस टेबल का हेडिंग भी हम लोग यहाँ पे दे देते हैं, फीस स्ट्रक्चर। ठीक है, एंटर किया और इसे हम लोग, हमको यहाँ तक चाहिए तो इसे हम चूज करते हैं ये, और इसको हमने क्या किया यहाँ से जा करके मर्ज एंड सेंटर, ये कलर हम इसका जो है फॉर्मेट कर लेंगे, ये बोल्ड, साइज हम लोग यहाँ से बढ़ा लेंगे।
कलर यहाँ से हम लोग जो है ये हमने कर दिया, ये देखिए। सो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये बन गया हमारा फीस स्ट्रक्चर। ठीक है, तो देखा हमने कितने इजीली हमने यहाँ पे फॉर्मूला को इनपुट करा, फॉर्मूला को इनपुट करा के हमने एक फीस स्ट्रक्चर का डेटा टेबल हमने तैयार कर लिया। ठीक है, अब फ्रेंड्स आते हैं, अब इसी ये तो हमारा हो गया एक डेटा टेबल। अब जो फ्रेंड्स अब मैं आप लोगों को कुछ और नई चीजें भी बताती हूँ इसमें। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने ये बैकग्राउंड हमने यूज कर लिया। अब फ्रेंड्स मान लिया अगर इनकेस अगर ये बैकग्राउंड अगर आप नहीं रखना चाहते तो आप इसे डिलीट भी कर सकते हैं। डिलीट करने का ऑप्शन ये देखिए ये रहा। फ्रेंड्स हमने बैकग्राउंड को हमने डिलीट कर लिया, लेकिन सपोज that हमने कोई टेक्स्ट लिखा है, जैसे हम मान लीजिए यहाँ पे आते हैं, ठीक है, और हम क्या करते हैं इंसर्ट मेन्यू पे जाते हैं, यहाँ से हमने क्या कहते हैं वर्ड आर्ट चूज किया। ठीक है, हमने मान लीजिए ये ले लिया और यहाँ पे हम दे देते हैं इस तरह से बाइनरी टेक, ये हो गया हमारा बाइनरी टेक। अब इसकी जो साइज है फ्रेंड्स, लेंथ हम लोग इसको थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, ये देखिए इसे हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं और इसे हम जितना बढ़ा सके उतना बढ़ाएंगे। कंट्रोल शिफ्ट ये एंगल ब्रैकेट, ठीक है, इसको हम लोग थोड़ा सा स्ट्रेच कर देंगे, ध्यान से देखिएगा, ये आ गया, ये देखिए। अब हम क्या करेंगे, इसको जरा सा हम रोटेट करेंगे। अगर आप इसी तरह लगाना चाहते तो इस तरह भी लगा सकते हैं, इस तरह भी लगाना चाहते हैं इस तरह, डायगोनल या वर्टिकल जैसा आप चाहें। ठीक है, इसे आप चाहें तो इस तरह से फ्लिप भी रोटेट कर पे जाएंगे और इस तरह से आप फ्लिप कर देंगे, ये हो गया। ठीक है, अब फ्रेंड्स ये जो हमारा टेक्स्ट है, ध्यान से देखिएगा, ये जो हमारा टेक्स्ट है हम चाहते हैं कि ये टेक्स्ट हमारे इसके पीछे आए। ठीक है, ये है सिलेक्टेड है और अब हमको करना क्या है, इसे हम लोग इसे हमने क्लिक किया और वापस से हम चलते हैं यहाँ पे होम मेन्यू, इंसर्ट मेन्यू, इसमें हमें ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो हम क्या करेंगे, वापस इस पर क्लिक करेंगे, ये आए, यहाँ से हम फॉर्मेट मेन्यू पे चले गए। लेकिन देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा जो सिलेक्शन पेन है, हमने सिलेक्ट तो किया है, ठीक है, लेकिन हमारे ये bring to front send to back ये हमारा ऑप्शन नहीं आ रहा है, जिसके वजह से हम इसे वाटर मार्क के रूप में हम लोग इस पे अप्लाई कर सके। ये देख सकते हैं यहाँ से भी ऑप्शन हमारा डिसेबल है।
सो, इस अगर टेक्स्ट को हम लोग चाहें कि हम वहाँ पे पीछे हम लोग बैकग्राउंड के रूप में, मतलब वाटरमार्क के रूप में लगा ले, तो हम लोग नहीं लगा सकते। इसे हम डिलीट कर देते हैं क्योंकि इसका कोई यूज नहीं है। नेक्स्ट हम एक और ट्राई कर लेते हैं। यहाँ से होम मेन्यू पे जाते हैं, पिक्चर पे जाते हैं। यहाँ से हमने ये पिक्चर ओपन किया, इंसर्ट किया, ये आ गया। और इस पिक्चर को हम लोग लेके आते हैं इसके ऊपर यहाँ से, और डिजाइन पिक्चर को हमने चूज किया, ठीक है। पिक्चर को चूज करने के बाद हम जाते हैं फॉर्मेट मेन्यू पे और यहाँ से देख सकते हैं हम इसे भी एज अ क्या कहते हैं वाटरमार्क हम लोग यूज नहीं कर पाएंगे। सो, इसको भी हम लोग हटा देते हैं, कंट्रोल जेड, ठीक है, या डिलीट कर दीजिए क्योंकि इसका भी कोई यूज नहीं है। सो फ्रेंड्स, इसका मतलब ये हुआ कि हम लोग एक्सेल में हम लोग चाहें जितना भी कोशिश कर ले कि हम लोग वाटरमार्क नहीं लगा सकते हैं, ठीक है, ओके। ये तो हो गया फ्रेंड्स हमारा एक डेटा तैयार। इसके साथ साथ हमने ये भी देखा कैसे बैकग्राउंड लगाना है, कैसे बैकग्राउंड रिमूव करना है। अब बात करते हैं प्रिंट टाइटल। टाइटल पे अगर हम क्लिक करते हैं तो हमको कैसा title, print area, print area हमने चूज किया। कर्सर पहले हम यहाँ पे लेके आते हैं, इसको हमने चूज किया। Then अब आते हैं टाइटल पे, यहाँ पे हमने कर्सर क्लिक किया, टाइटल हमको देना है, ये हो गया। कॉलम में आते हैं, ये हो गया, ठीक है। और उसके बाद हमको ग्रिड लाइन अगर रखनी है तो हम चेक करेंगे, नहीं चाहिए तो ओके। और इसमें हमको जो जो रो रखनी है, कॉलम हेडिंग रखनी है, तो इसको भी हम ओके कर देते हैं यहाँ से। अब यहाँ से प्रिंट प्रीव्यू पे देख लेते हैं, ये देखिए कुछ इस तरह से हमें हमारा जो है दिखेगा। तो ये था फ्रेंड्स हमारा प्रिंट टाइटल। अब इसमें हम लोग टाइटल के साथ साथ देख सकते हैं हम लोग पूरा अपना किस तरह से डेटा इसमें लेके आ सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। इसको हम लोग क्लोज कर देते हैं। तो I hope कि आप लोग को प्रिंट टाइटल अच्छे समझ में आ गया हो। नेक्स्ट आते हैं फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे जो हमारा सेल है, मान लीजिए हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। अब ये देखिए हमारा यहाँ पे डॉटेड लाइन आ चुका है, कोई इशू नहीं है फ्रेंड्स, इससे कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। जैसे हम इसे बंद करके वापस ओपन करेंगे, यहाँ से आपका ये प्रिंट, ये जो डॉटेड एरिया है वो जा चुका, क्योंकि फ्रेंड्स हमने यहाँ पे ये सेट किया, इसकी वजह से यहाँ पे ये शो कर रहा है, अदरवाइज आपको कोई इशू नहीं होता। कैंसिल, सेलेक्ट, और हमें इसको अगर नहीं रखना है अनचेक कर दीजिए यहाँ से, और इसे हम लोग यहाँ से कैंसिल कर देते हैं, हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, इसके साथ में फ्रेंड्स ये देखिए हम जब इसको सेलेक्ट करते हैं इस टेबल को, तो इस यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिया है ऑटोमेटिक। अगर हमको इसकी चौड़ाई है ऑटोमेटिक रखनी है, ऑटोमेटिक आएगा। वन पेज टू पेज जैसे हम रखना चाहते हैं, वन पेज वाइज रखना है, तो ये देखिए वन पेज में हमारा यहाँ पे शो करेगा। ठीक है, अब क्योंकि फ्रेंड्स हमारा डेटा जो होता है उसके बेसिस हमारा पेज भी ऑटोमेटिकली स्पेस उसमें ले ही लेता है। ठीक है, हाइट इसमें भी ऑटोमेटिक ही रह देते हैं, चाहे वन पेज ऑफ कर लीजिए क्योंकि हमें इससे ज़्यादा जरूरत पड़ेगी नहीं। और ये देखिए हट गया पूरा पूरा। ठीक है फ्रेंड्स, ग्रिड लाइंस अगर आपको रखनी है तो व्यू रखिए, नहीं रखनी है तो हटा दीजिए। हेडिंग्स अगर आपको दिखानी तो व्यू करिए, अदरवाइज हेडिंग्स भी आपकी हट जाएंगी। हेडिंग्स हटा तो फ्रेंड्स आपने देखा यहाँ से जो कॉलम नेम था और जो क्या कहते हैं रो नेम था वो यहाँ से स्क्रीन से हट चुका है। प्रिंट अगर आप गायब करना चाहते हो, ये देखिए हमने अनचेक कर दिया, यहाँ पे कुछ भी प्रिंट था तो वो यहाँ से हट गया। तो ये था फ्रेंड्स हमारा क्या कहते हैं ये सारे ऑप्शंस व्यू मेन्यू के। चेक कर देते हैं, आ गया, ये देख सकते हैं व्यू, ये भी हमारा यहाँ से आ चुका है। अगर आपको प्रिंट करा रखना है तो इसको भी हम लोग ग्रिड लाइन अगर प्रिंट कराएं चेक कर दिया, अदरवाइज उसको हटा दीजिए क्योंकि जब हमें जरूरत होगी तो हम उसके नीड के अकॉर्डिंग हम लगा ही लेंगे। ठीक है, सो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने पेज लेआउट के लगभग लगभग हमने शीट ऑप्शन तक हमने बात की, स्केल टू फिट किया, उसके साथ हमने डेटा भी बनाया, उसमें कुछ छोटे छोटे हमने फॉर्मूलाज का भी यूज किया। नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स और भी हम लोग इसी तरह छोटे बड़े फॉर्मूलाज हम लगाएंगे और इसी तरह से हम लोग कुछ ना कुछ बहुत ही अच्छा सा डेटा हम लोग बनाएंगे। देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ जो मैंने डेटा बनाया, ये डेटा हमारा कुछ बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, पर आप लोग चाहें तो आप लोग इसी तरह से और भी बड़े बड़े डेटा से बना के रख लीजिए। एक बार आप डेटा बना के रख लीजिए, उसमें से जब भी आपको जरूरत पड़े, चाहे छोटे एरिया वाइज चाहे ये बड़े एरिया, तो आप उसी के हिसाब से आप वहां से निकाल सकते हैं और उसका यूज कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you. और जितना आज आपको अपने वीडियो में उसको ट्राई जरूर करिएगा और प्रैक्टिस जरूर करिएगा, तभी आप लोग का एक्सेल और भी ज्यादा अच्छा होगा। तो मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में नए फीचर्स के साथ में। Thank you.